वाइलेस जंबो डिस्प्लेइ कोई भी इंडिकेटर है उसमें आप वाइलेस डिस्प्लेइ बना सकते है रेंज रहेगी तक्रीबन 300 मिटर मतलब की 900 हजार फुट जैसा हो जाएगा आप देख रहे हैं यह आउनली जंबो डिस्प्लेइ है और हमारा यह डिवाइज है और डिवाइज है डिवाइज चालू हो रहा है आप देखें डिवाइज आउनली फट छोटा है एक दम लगाने में भी इजी रहेगा साइ आपका ब्लिंकिंग कर रहा है देखें यह डिवाइज वन थाउजन मीटर तक आपको वेट दिखाएगा यहने कि आर एस का डेटर ट्रांसपर करके आपको देदेगा आप देख रहे है इसका केबल है वो यहां से यहां और यहां से आपको देख रहे है पावर में लगाया है खाली पावर में लगाने के बाद में उसको कोई कनेक्शन किया नहीं है आप देख सकते हैं मैं उठा के इसको साइड में कर रहा हूँ देखें यह सामने है हमारा ल रोड सल के उपर हम वेट रखेंगे आप देखना दोनों साइड में वेट आ जाएगा यह हमारा आइटी है वेब ब्रीज का वेब ब्रीज के आइटी के अंदर हमने लगाया है यह आप देख सकते जीरो के सामने वेट है और उसके सामने भी आपको हमारा वाइलेस दीवाइज दीखेगा सामने वाइलेस दीवाइज है अब देख सकते हैं वाइलेस दीवाइज यहां से ट्रांस्मीट होता है डेटा और सामने वो जम्बो डिस्प्ले रेसीव कर रहा है अभी मैं वजन रख इसके ओपर वजन वेट रखूँगा आप देखें यह पास में लाता हूँ आपको दोनों का वेट आपको दिखाए दे इसलिए आप देखें सकते हैं 1000 kg का वेट रखता हूँ मैंने 1000 kg इसके अंदर सट किया हुआ है अब देखें दोनों में वजन आ गया है आप देख सकते 100-ね highest ये जम्बो डिस्प्ले ने आ वंन Thao-Kate वह भी बीना वायर बिना कोई बाइर लगा हैं नहीं कोई कनेख्शन किया नहीं है आप देख सकते हैं एक खाली पावर सप्लाइज इसको दिया है देख लिए दोनों में सेम वजन आ रहा है देखे मैं ले लेखता हूँ जिरो आ गया फिर बड़े टकता हूँ 1000 ऐसे आप कोई भी इंडिकेटर में आरस डेटा जहां से निकलता है वो इंडिकेटरों को उनके डिस्प्ले को आप बना सकते है वालेट टी वाइज यह है फिर से एक बार आपको बता रहा हूँ यह बार लिख रहा है एक बार देखे आप कि देख लिए जी आप ट्रांस्मीट हो रहा है डेटा कि यहां से कनेक्शन यहां किया कि यहां से कनेक्शन वाइलेस के साथ में यहां करते हैं कि देख लिए यह आपका ट्रांस्मिट और रेसीवर चाल हुए है कि आप देख सकते हैं कि आप देख सकते हैं इसका कोस्ट बहुत कम है मैं आपको नंबर मेरा साथ में देता हूँ उनके अपर कॉल करके 1000 मिटर का वाइलेस दीवाइज मगवा सकते हैं कि बहुत बेस्ट पर्फॉमंस कंफर्म रिजल्ट कोई कंजप्शन नहीं है बीच में पावर कनेक्शन का और वाइलेस डिस्टेबंस नहीं है कंप्लिट चल रहा है आप देख सकते हैं कि बहुत बाइलेस नहीं है